साउदी अरब दुबई शार जहां ओमान कटर में एद का चांद देखा गया है अब दुबई में आज एद मनाई जाएगी और भारत में कल एद मनाई जाएगी तमाम दर्शकों को एद की बधाई और शुपकामनाई साउधी अरफ में चांद दिखने के बाद सुबह वहाँ ईद का तहवार मनाया जा रहा है तो वहीं कल यानी शनिवार को भारत में ईद मनाई जाएगी यह दुनिया भर के मुसल्मानों द्वारा मनाय जाने वाला एक प्रमुक तहवार है पवित्र महीने में मुसल्मान रोजा रखते हैं और सुरज निकलने के बाद से सुरज के ढूबने तक खाने पीने से दूर रहते हैं आपकी फिटनिस का राज क्या है आश्वेल रस ये एक ही बॉटल में है स्ट्रेस, वीकनेस, अचेडिटी, अबिसिटी, हेर फॉल, स्किन के हर परेशानियों का एक ही हल आश्वेल लाइफ, डियाबिटीस फ्री लाइफ वहीं इदुल फितर के तहवार को रोजे खतम करने का तहवार भी माना जाता है बता दे कि अस्लामिक चंद्र कैलेंजर के अनुशार दस्वा महीना शवाल है और अस महीने का पहला दिन दुनिया भर में इदुल फितर के रूप में मनाया जाता है इद को एक रास्थानी पटना के बाजारों की जोनक बर गई है लोग जम कर करिदारी कर दे हैं पटना के सबजी बाग और फुलवारी शरीफ इलाके में लोगों की भारी भीर देखी जा रही है आपको बता दी कि बाजार सी लोग सेवई कप्रा, ड्राइफ रूट, सहीत कई सामान खरीदिते देखे जा रहे हैं मुस्लिम धर्म में रमजान महत्पून महीना होता है, रमजान या रमदान इसलामिक कैलेंगर का नौवा महीना होता है, इस महीने को बेहद पाक माना जाता है इसमें मुस्लिम धर्म के लोग एक महीने के लिए रोजा रखते हैं रोजे रखने वाले को रोजेदार कहते हैं रमजान श्रब्द अर्भी भासा से लिया गया है जो सकार्थ होता है चलचलाती सूखा कर रात में तरावी की नमाज पढ़ते हैं कुरान के दूसरे पारी के आयत में रोजा हर मुस्लिम के लिए जरूरी बताया गया है रमजान को नोकियों का मौसम भी कहा जाता है सुपूरे महीने मुस्लिम बर्ड के लोग अलला की अबादत करते हैं और इबादत के साथ साथ धर्म कभी धान धर्म भी करते हैं। रोजा रखने की शुरुआत आधा चांद दिखाई देनी के बाद होती है। और चांद दिख जानी के बाद लोग एक दूसरे को रमजान मबारक बोलकर बधाई देते हैं। आध को बता दे कि साथ अरब दुबई शार जहां ओमान कतर में इद का चांद दिख गया है। इस पवित्र महीने में लोग मुसल्मान रोजा रखते हैं और सुरस निकलने के बाद सुरस के डूबने तक खाने पीने से दूर रहते हैं।